एक्सरसाइज 4.2 से question no.1 करेंगे। Classify the following curves as open और क्लोज्ड कर्व्स। ये पाँच फिगर्स आपको दिख रही होंगी, इनके अंदर आपको ये बताना है कि ओपन कर्व्स तो कौन-कौन है और क्लोज्ड कर्व्स कौन-कौन है। तो कर्व बता दूँ मैं आपको कि कर्व ऐसी कोई भी फिगर होती है जो हम फ्री हैंड बना देते हैं। अब ए फिगर को देखिए, ए फिगर के अंदर ये ऐसे गए, ऐसे गए, ऐसे गए। हमें बताना है कि ओपन है या क्लोज्ड है। तो देखिए ओपन कर्व वो होता है जिसके अंदर हम एंटर कर सकते हैं, क्लोज्ड कर्व वो होता है ऐसी कोई भी फिगर जिसके अंदर हम एंटर नहीं कर सकते, बस सिंपली वही क्लोज्ड कर्व बोला जाता है। तो ये तो यहाँ से खुला हुआ है, यहाँ से अंदर गए, यहाँ से अंदर गए, ये तो ओपन कर्व हो गया। बी पार्ट देखिए, बी के अंदर ये अंदर अंदर का पोर्शन है, यह कहीं से भी आप शुरू कर दीजिए, जैसे यहाँ से गए ऐसे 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 ये लाइन जा रही है, ऐसे गए ऐसे गए, अंदर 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 अंदर, और यहीं पे ये, ये चिपक गई है लाइन। तो इसके अंदर क्या आप घुस सकते हैं? आप लाइन पे फोकस करना, इस वाले पार्ट पे फोकस मत करना कि यहाँ से अंदर आ जाएँगे, नहीं, जो लाइनों से अंदर का रीजन जो कवर है ना, ये जो अंदर अंदर का जो एरिया है, ये वाला पार्ट, क्या इसके अंदर आप कहीं से एंटर कर सकते हैं? कोई जगह खाली है जो अंदर जाया जा सके? नहीं है ना, तो ये क्लोज्ड कर्व है। तो ये हुआ ओपन, मैं लिख देता हूं, वैसे यहाँ लिखा हुआ है ओ फॉर ओपन हो गया, सी फॉर क्लोज्ड हो गया। सी पार्ट देखिए, सी पार्ट ऐसे यहाँ से पेंसिल से ये बना दिया, ये बना दिया, यहाँ पे छोड़ दिया। अब ये बंद तो नहीं हुआ ना, ये फिगर पूरी की पूरी बंद नहीं है। लेट सपोज ये कोई पार्क ही है, ये पार्क की हो गई है बाउंड्री, और यहाँ तो खाली पड़ा है, तो पार्क के अंदर तो कोई भी घुस जाएगा, तो ये तो ओपन हो गया। तो इस तरह का जो होता है कर्व, इसे हम ओपन कर्व बोलते हैं। डी पार्ट देखिए, ये लाइन सेगमेंट से मिलके बना हुआ है कर्व, एक ट्रायंगल है, कहीं से भी इसके अंदर आप एंटर नहीं हो सकते, पूरी इसकी जो बाउंड्री है बिल्कुल कवर है, तो ये क्लोज्ड कर्व है। इसके बाद ई पार्ट देखिए, ई पार्ट में ये क्वाड्रिलेटरल बना हुआ है, यहाँ भी आपको कहीं से भी कोई भी गैप नहीं दिखाई दे रहा होगा, ये पूरा का पूरा ये जो इसकी बाउंड्री है ये पूरी कवर है, कहीं से अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं है, तो ये भी क्लोज्ड कर्व ही है। इस तरह से आप ओपन और क्लोज्ड कर्व की पहचान करते हैं। question खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।